हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मैक्रो इकोनॉमिक्स का chapter number eight short run equilibrium output के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इसका पार्ट सिक्स है। रिमेनिंग पार्ट के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां जाकर के देख सकते हैं। इस वीडियो में भी आज हम कुछ और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो आपके Investment Multiplier के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। प्रीवियस वीडियो के अंदर भी हमने चार क्वेश्चंस को सॉल्व किया था, आई होप आपने वो वीडियो देखी होगी। इस वीडियो में भी आज हम कुछ और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जिससे आपके सभी क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट जो हैं वो कवर हो जाएंगे। आप पार्ट नंबर फाइव और सिक्स को देख करके अपने क्वेश्चन से रिलेटेड सभी डाउट्स को कवर कर लीजिए और उसके बाद आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो जो आपके चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर नंबर एट से रिलेटेड है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप फॉर्मूले देख लीजिए। ये सभी फॉर्मूले वो हैं जो आपके चैप्टर नंबर सेवन और चैप्टर नंबर एट में यूज़ होंगे। इसको आप अच्छे से लिख लीजिए, कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, ताकि जब हम क्वेश्चन सॉल्व करें तो आपको ईजिली समझ आ जाए कि कौन सा फॉर्मूला मैं कहाँ यूज़ कर रहा हूँ और उसे क्यों लगा रहा हूँ। तो ये आपके फॉर्मूले हो गए। ना हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ये इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर फाइव है। इसमें लिखा है, suppose marginal propensity to consume is zero point eight, how much increase in investment is required to increase national income by two thousand crore. तो ये आपका क्वेश्चन है। सबसे पहले हम सॉल्यूशन के अंदर सभी डिटेल्स को लिखेंगे। सबसे पहली चीज़ जो आपको गिवन है वो है M P C which is zero point eight, तो इसे आप सॉल्यूशन में लिखेंगे। देन क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि चेंज इन इन्वेस्टमेंट कितना होगा जिससे आपकी नेशनल इनकम टू थाउजेंड करोड़ से इंक्रीज हो जाए। यानी आपको क्वेश्चन के अंदर चेंज इन इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट करना है, जहां पर आपको change in national income given है टू थाउजेंड करोड़। तो ये आपके क्वेश्चन की डिटेल्स हैं। ना हम इन सबका यूज़ करके चेंज इन इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम Investment Multiplier के फॉर्मूले का यूज़ करेंगे जो apc पे बेस्ड है, जहां पर आपका फॉर्मूला होगा K equal to one upon one minus M P C. आपको apc गिवन है ज़ीरो पॉइंट एट, तो आप इक्वेशन के अंदर ज़ीरो पॉइंट एट पुट करेंगे, देन इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, जिससे आपका Investment Multiplier आ जाएगा फाइव टाइम्स। नाउ अगेन हम Investment Multiplier के फर्स्ट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे जिसमें आपको चेंज इन इन्वेस्टमेंट गिवन होता है। तो आपका फॉर्मूला होगा K equal to change in Y upon change in I. हमने के को कैलकुलेट कर लिया है विच इज़ फाइव टाइम्स। क्वेश्चन में आपको चेंज इन वाई गिवन है विच इज़ टू थाउजेंड करोड़ और आपको चेंज इन आई को कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे जिससे आपकी इक्वेशन बनेगी change in I equal to change in Y upon K.
आपको क्वेश्चन के अंदर चेंज इन वाई गिवन है 2000 करोड़, क्या आपने कैलकुलेट किया है 5 टाइम्स। तो अगर आप 2000 करोड़ को डिवाइड करेंगे 5 से तो आपका चेंज इन इन्वेस्टमेंट आ जाएगा 400 करोड़ और यही आपका आंसर है। यानी अगर आप 400 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करोगे तो उससे आपका नेशनल इनकम 2000 करोड़ तक इंक्रीज होगा और इस तरह आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। इस तरह एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 6 है। इसमें लिखा है if in economy A consumption function is given by C equal to 100 plus 0.75 Y and B autonomous investment is rupee 150 crore, estimate equilibrium level of income and second consumption and saving at the equilibrium level of income. तो ये आपका क्वेश्चन है। सबसे पहले हम क्वेश्चन की डिटेल्स को सोल्यूशन में लिखेंगे। आपको सबसे पहली चीज़ गिवन है consumption function which is C equal to hundred plus zero point seven five Y और आपको ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट यानी आई गिवन है 150 करोड़। तो इन दोनों डिटेल्स को हम सोल्यूशन में लिखेंगे। सी फंक्शन है आपका 100 प्लस 0.75 वाई और आई गिवन है 150 करोड़। देन इस क्वेश्चन में आपको कैलकुलेट करना है Equilibrium लेवल ऑफ इनकम यानी वाई, कंजम्पशन एंड सेविंग यानी सी एंड एस। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको इनकम, कंजम्पशन एंड सेविंग तीनों को कैलकुलेट करना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कंजम्पशन फंक्शन को कन्वर्ट करते हैं सेविंग फंक्शन में। आपका कंजम्पशन फंक्शन है 100 प्लस 0.75 वाई और हम जानते हैं कि आपका सेविंग फंक्शन होता है minus C bar plus one minus B Y. तो यहाँ पर सबसे पहला स्टेप ये है कि आप कंजम्पशन फंक्शन को कन्वर्ट कीजिए सेविंग फंक्शन में। तो आप सेविंग फंक्शन देख सकते हैं। सेविंग फंक्शन को देखते हुए अगर आप कंजम्पशन फंक्शन को कन्वर्ट करोगे सेविंग फंक्शन में तो आपका सेविंग फंक्शन आएगा S equal to minus hundred plus zero point two five Y. यहाँ पर 0.25 आपका 1 में से 0.75 को लेस करने से आया है। तो यहाँ पर आपका सेविंग फंक्शन आ चुका है। नाउ हम जानते हैं कि सेविंग इक्वल टू इन्वेस्टमेंट होता है और आपको इन्वेस्टमेंट गिवन है 150 करोड़, तो आपका सेविंग आ जाएगा 150 करोड़ और इसे हम इक्वेशन में पुट करेंगे जिससे आपका नेशनल इनकम यानी वाई आ जाएगा। आपकी इक्वेशन बनेगी 150 equal to minus hundred plus zero point two five Y. सबसे पहले आप माइनस हंड्रेड को लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट करेंगे जिससे आपकी इक्वेशन आएगी 0.25 y equal to two fifty. Then 0.25 आपका मल्टीप्लाई हो रहा है वाई से, तो अगर आप 0.25 को राइटवर्ड शिफ्ट करेंगे तो आपका y इक्वल टू आ जाएगा 250 अपॉन 0.25। नाउ हमें 250 को 0.25 से डिवाइड करना है जिससे आपका y आ जाएगा 1000 करोड़। तो ये तो हो गया आपका फर्स्ट आंसर।
जिसमें हमने सबसे पहले कंजम्पशन फंक्शन को कन्वर्ट किया सेविंग फंक्शन में, देन हमने S इक्वल टू आई जो आपकी सेकेंड अप्रोच है Equilibrium की उसका यूज़ किया, एंड देन सेविंग की वैल्यू को पुट करके पूरी इक्वेशन को सॉल्व किया, जिससे आपका इनकम आ गया 1000 करोड़। तो ये तो आपका फर्स्ट आंसर हो गया। ना आपको 1000 करोड़ के ऊपर कंजम्पशन और सेविंग को भी कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम कंजम्पशन फंक्शन लिखेंगे। हमें क्वेश्चन में कंजम्पशन फंक्शन गिवन है 100 प्लस 0.75 वाई। आपको वाई गिवन है 1000 करोड़, तो आपको सिंपली वाई पुट करना है इक्वेशन के अंदर। आपकी न्यू इक्वेशन आ जाएगी C equal to hundred plus zero point seven five multiply by one thousand crore, और इसको सॉल्व करने से आपका कंजम्पशन आ जाएगा 850 करोड़। तो ये आपका सेकंड आंसर हो गया कंजम्पशन। नाम जानते हैं कि income equal to consumption plus saving होता है। तो अगर आपको सेविंग को कैलकुलेट करना है तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी इनकम माइनस कंजम्पशन। आपको इनकम गिवन है 1000 करोड़ और आपने कंजम्पशन को कैलकुलेट किया है 850 करोड़। तो अगर आप 1000 में से लेस करेंगे 850 करोड़ को तो आपका सेविंग आ जाएगा 150 करोड़। और इस तरह आपका इनकम, कंजम्पशन और सेविंग तीनों को हमने कैलकुलेट कर लिया है और यहाँ पर आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। इसी तरह एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन है। इसमें लिखा है if in economy change in initial investment is 500 crore, marginal propensity to save is 0.2, find the values of the following: A investment multiplier, B change in final income. तो ये आपका क्वेश्चन है। सबसे पहले हम क्वेश्चन की डिटेल्स को सॉल्यूशन में लिखेंगे। आपको इस क्वेश्चन के अंदर चेंज इन इन्वेस्टमेंट गिवन है, यानी चेंज इन आई गिवन है 500 करोड़ और आपको mps गिवन है 0.2। इन दोनों चीज़ों का यूज़ करके आपको सबसे पहले Investment Multiplier को कैलकुलेट करना है, यानी के को कैलकुलेट करना है, और साथ ही आपको चेंज इन फाइनल इनकम को भी कैलकुलेट करना है, जिसका मतलब है चेंज इन वाई। तो यहाँ पर हम सबसे पहले Investment Multiplier को कैलकुलेट करेंगे। Investment Multiplier को कैलकुलेट करने के लिए हम के के फॉर्मूले का यूज़ करेंगे जो mps पर बेस्ड है। आपका फॉर्मूला होता है K equal to one upon M P S. आपको mps की वैल्यू गिवन है 0.2, तो अगर आप फॉर्मूले में 0.2 पुट करेंगे तो आपका Investment Multiplier आ जाएगा 5 टाइम्स। और इस तरह आपका फर्स्ट आंसर आ चुका है Investment Multiplier का 5 टाइम्स। नाउ अगेन हम Investment Multiplier के फर्स्ट फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, जिसमें हम चेंज इन इनकम का यूज़ करते हैं। आपका फॉर्मूला होगा K equal to change in Y upon change in I. तो यहाँ पर आपको चेंज इन वाई कैलकुलेट करना है, तो आपकी इक्वेशन बनेगी K multiply by change in I.
आपने की को कैलकुलेट किया है फाइव टाइम्स और आपको चेंज इन आई गिवन है फाइव हंड्रेड करोड़। तो मल्टीप्लाई करने से आपका चेंज इन फाइनल इनकम आ जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करोड़। इस तरह आपने के और चेंज इन वाई दोनों को कैलकुलेट कर लिया है और इस तरह आपका ये क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। तो इस चैप्टर के अंदर टोटल मैंने सात क्वेश्चन को सॉल्व किया है जो मुझे मेरी नॉलेज में बेस्ट लगे, क्योंकि अगर आप इन सात क्वेश्चन को कर लोगे तो आप इन सात क्वेश्चन के बेसिस पर कोई भी और क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाओगे। आप बुक्स के अंदर डिफरेंट क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में गिवन है। So thank you guys for watching this video. अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। For more videos subscribe my channel Success Heat and click on the bell icon for daily update. Thank you.